गया में कोरोना का ब्लास्ट हुआ है। एक साथ चार विदेशी कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। आरटीपीसीआर जांच में सभी के पॉजिटिव होने की बात सामने आई है। इसके बाद सभी को आइसोलेट कर दिया गया है। जानकारी के अनुसार गया एयरपोर्ट पर हुई आरटीपीसीआर जांच के बाद यह बात सामने आई है। बताया जा रहा है कि चारों विदेशी में एक थाईलैंड, दो इंग्लैंड, एक म्यांमार का है। ये बोधगया के लिए आए हैं। इसी क्रम में गया एयरपोर्ट पर दो से पाँच परसेंट विदेशियों की कोरोना को लेकर आरटीपीसीआर जांच होती है। इसी आरटीपीसीआर जांच में सभी चारों विदेशी कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। जिस होटल में उन्होंने बुकिंग कराई थी, उसी में उन्हें आइसोलेट कर दिया गया है।
वो एयरपोर्ट पर जो रेंडम जांच हो रहा है उसी में आरटीपीसीआर में पॉजिटिव मिले हैं। वे सभी के कोई लक्षण नहीं है, सब एसिम्टोमेटिक हैं और सभी ठीक हैं, ऐसा कोई स्थिति एकदम ठीक है।
कितने लोग हैं?
चार आदमी पॉजिटिव मिले हैं।
कहाँ कहाँ के हैं सर वो?
ये म्यांमार के हैं और बैंकॉक के हैं।
ये सभी एक ही दिन मिले थे क्या?
हाँ, एक ही दिन में मिले थे।
इनको आइसोलेट किया गया है।
हाँ, ये लोग आइसोलेटेड हैं।
दो म्यांमार और दो बैंकॉक का।
हाँ जी।
थाईलैंड का भी कोई है।
बैंकॉक वही थाईलैंड का ही हो गया।
हाँ।
अच्छा अब आगे क्या कुछ की जा रही कार्रवाई?
नहीं नहीं, रैंडम जांच हो रहा है, कोई ऐसा कुछ नहीं है, सब एसिम्टोमेटिक है, कोई सिम्टम भी नहीं है। जस्ट कॉन्सिडेंट है कि जांच हुआ, पॉजिटिव हो मिलेंगे।
अच्छा तो क्या
फैलाव फैलाव को रोकने के लिए मतलब
और मास्क उस्क लोग पहन रहे हैं, डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं और ठीक है सब।
अच्छा किसी और भी जांच की जाएगी क्या जो नया वेरिएंट आया है?
वो तो जी, जीनोम सीक्वेंसेस गाइडलाइन में है, इसलिए वो जांच हो रहा है, patna भेजा जाता है, अभी रिपोर्ट नहीं आया है।
भेजा गया जांच।
जी जी।
गया एयरपोर्ट पर क्या क्या एहतियात इसको लेकर है?
इसलिए मास्क पहनना है, डिस्टेंस मेंटेन करना है, भीड़ भाड़ से थोड़ा बचना है।
बता दें कि बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा इन दिनों बोधगया में प्रवास कर रहे हैं। उनका टीचिंग प्रोग्राम 29, 30 और 31 दिसंबर को आयोजित है, जिसमें देश विदेश के करीब साठ हजार से अधिक बौद्ध श्रद्धालु भाग लेंगे। उनके टीचिंग कार्यक्रम को लेकर कोरोना को लेकर पहले ही अलर्ट जारी कर दिया गया है और अब चार के पॉजिटिव मिलने के बाद हाई अलर्ट करते हुए कोरोना जांच में बढ़ोतरी शुरू कर दी गई है। मिल रही जानकारी के मुताबिक यदि इसी तरह कोरोना पॉजिटिव मिलते रहें तो बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा का टीचिंग कार्यक्रम प्रभावित हो सकता है। जानकारी हो कि पहले से ही संभावना जताई जा रही थी कि जिस तरह से कई दूसरे देशों में कोरोना तेजी से फैल रहा है, उससे हजारों विदेशियों को गया बोधगया आने से इसका फैलाव हो सकता है। अब एक बार जब चार पॉजिटिव मिले हैं तो इसे लेकर अब अलर्ट कर दिया गया है। deswanews के लिए गया से सुभाष की रिपोर्ट।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए।
Deswa news पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।